स्वागत है आप सभी लोगों का आज के हमारे इस वीडियो लेक्चर में। आज हमारे चैनल को करीब करीब दो वर्ष पूरे होने को आ गए और वर्ष 2022 का संभवतः ये आखिरी वीडियो लेक्चर है। आप सभी लोगों ने जिस प्रकार से इस चैनल को बढ़ाने में सहयोग दिया, लगातार वीडियोस देखे, उसके लिए मैं आभार व्यक्त करता हूँ। और वर्ष 2023 के लिए नए संकल्पों के साथ आज इस पीपीटी लेक्चर की शुरुआत करने जा रहा हूँ। लंबे समय से polity की क्लासेस बंद चल रही थी, आज उन कक्षाओं को दोबारा से प्रारंभ किया जा रहा है और पार्ट फाइव यूनियन में हम लोग प्रवेश करने जा रहे हैं। भारत के संविधान में भाग चार तक बेसिक बातें करी गई हैं। उन बेसिक बातों की चर्चा हम लोग कर चुके हैं, जैसे कि संघ और उसका राज्य क्षेत्र, नागरिकता, मूल अधिकार, नीति निर्देशक तत्व और मौलिक कर्तव्य। भाग पांच से सरकारी व्यवस्थाओं की शुरुआत होती है। केंद्र सरकार के काम करने के तरीके क्या हैं, स्ट्रक्चर और प्रोसेस क्या है, राज्य सरकार का तरीका, स्ट्रक्चर, प्रोसेस क्या है, इसके बारे में हम लोग यहाँ पे समझेंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं पार्ट नंबर फाइव यूनियन। और आज इसमें पहला टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे प्रेसिडेंट, जिसमें करीब दस आर्टिकल्स की चर्चा की जाएगी, बावन से लेकर के बासठ तक, फ्रॉम द 52 to 62। भाग पांच को तीन भागों में डिवाइड किया गया है और ये भारत के संविधान का सबसे लंबा भाग है। इसमें आर्टिकल नंबर 52 से लेकर के 151 तक आते हैं। क्योंकि इसका नाम यूनियन है, इसलिए भारत की पूरी संघीय व्यवस्था हमें इसी चैप्टर में पढ़नी होती है। शायद यही रीजन है कि ये बहुत लंबा हो जाता है। यूनियन का जो पहला हिस्सा होता है उसे हम लोग लेजिस्लेचर कहते हैं, यानी कि विधायिका कहते हैं, जिनका काम होता है कानून बनाना। दूसरा हिस्सा जो है उसे एग्जीक्यूटिव कहते हैं, इनका काम है लेजिस्लेचर के द्वारा बनाए गए कानूनों को लागू करना। और तीसरा हिस्सा जो है उसे ज्यूडिशरी कहा जाता है, न्यायपालिका। यदि विधायिका और कार्यपालिका अपने कामों में लापरवाही करेंगी, संविधान के विपरीत जाएंगी, अपोज करेंगी constitution को, तो ज्यूडिशरी एक्टिव हो जाएगी। ये भी चर्चा हम लोग पीछे कर चुके हैं। भारत के संविधान में जो भाग पांच है, क्योंकि ये बहुत बड़ा भाग है, इसलिए इसे भी पांच चैप्टर्स में डिवाइड किया गया है। पार्ट फाइव को आसानी से समझने का केवल यही तरीका है कि आप इसको तोड़ लें। सौ आर्टिकल्स का ये पार्ट है, आसानी से नहीं आएगा, तो इसको हम लोग पांच छोटे-छोटे चैप्टर्स में डिवाइड करते हैं। और एक मोटे तौर पे आप क्या समझते हैं कि करीब बीस-बीस आर्टिकल सब में होंगे।
तो पहले चैप्टर का नाम है प्रेसिडेंट, दूसरे चैप्टर का नाम है वाइस प्रेसिडेंट, तीसरा चैप्टर है मंत्रिपरिषद कैबिनेट, चौथा चैप्टर है पार्लियामेंट यानी कि संसद, और पांचवा चैप्टर है जुडिशरी यानी कि न्यायपालिका। इसी क्रम में हम लोगों ने पार्लियामेंट का ये पूरा स्ट्रक्चर समझा था, जिसमें आप लोग उच्च सदन लाल रंग से देख रहे हैं, निम्न सदन लोअर हाउस हरे रंग से देख रहे हैं। राज्यसभा का स्ट्रक्चर प्रोसेस क्या है हम लोगों ने पढ़ लिया था, लोकसभा का स्ट्रक्चर प्रोसेस क्या है ये भी हम लोगों ने पढ़ लिया था, और इसके बाद हम लोग सीधा प्रेसिडेंट में प्रवेश कर चुके हैं। भारत के राष्ट्रपति से संबंधित ये सभी अनुच्छेद आपके सामने लिखे हुए हैं, लेकिन मैं फिर कह रहा हूं कि constitution of india के अंदर लिखे हुए सारे आर्टिकल्स आपको याद करना आवश्यक नहीं है। आप चूंकि प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, खासतौर पे हमारा फोकस upsc, upsc और डिफेंस सर्विसेज के ऊपर रहता है, तो आपको करीब 150 आर्टिकल्स आने चाहिए। उसी क्रम में प्रेसिडेंट से रिलेटेड जो पहला आर्टिकल है वो है 52, जिसमें बताया गया है भारत के राष्ट्रपति के बारे में। दूसरा आर्टिकल 53, जिसमें राष्ट्रपति की कार्यपालिका से संबंधित शक्तियों के बारे में बताया गया है, एग्जीक्यूटिव पावर्स हैं। तीसरा आर्टिकल है 54, जिसमें राष्ट्रपति के चुनावों की जानकारी दी गई है, चुनावों की प्रक्रिया क्या होगी। इसी तरीके से 55 में बताया गया है कि राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम मत कितने चाहिए होंगे। 56 कहता है राष्ट्रपति के कार्यकाल के बारे में। 57 में बताया गया है कि क्या एक ही व्यक्ति दो बार राष्ट्रपति बन सकता है। 58 में उसकी योग्यता, 59 में कंडीशंस और 60 में उसकी शपथ के बारे में बताया गया है। यदि राष्ट्रपति संविधान का उल्लंघन करे तो उसके ऊपर इंपीचमेंट किस तरीके से लगेगी, महाभियोग की प्रक्रिया क्या होगी, ये बताया गया है 61 में। और इसी तरीके से उसके पद के रिक्त होने की स्थिति में क्या होगा, ये बताया गया है 62 में। तो फौरी तौर पे आप इन आर्टिकल्स को याद कर सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग कोई ट्रिक, टैक्टिक्स भी बना सकते हैं कि किस तरीके से इस कॉन्सेप्ट को क्लियर किया जाएगा। लेकिन जब हम लोग प्रेसिडेंट को पढ़ने की शुरुआत करते हैं तो इन आर्टिकल्स को थोड़ा सा आगे पीछे करना पड़ता है। उदाहरण के तौर पे अगर मैं आपसे कहूं कि आपको भारत का राष्ट्रपति बनना है, या अगर मैं भारत का राष्ट्रपति बनना चाहूं तो मुझे क्या करना पड़ेगा, तो इसका एक प्रोसेस जो होगा उसी प्रोसेस के अकॉर्डिंग हम लोग इस चैप्टर को पढ़ेंगे, क्योंकि अगर आर्टिकल वाइज पढ़ेंगे तो कुछ चीजें ऊपर नीचे हो जाएंगी। तो इसलिए बस आप कल्पना करिए और कल्पना के माध्यम से ही पूरा चैप्टर क्लियर हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं और आप राष्ट्रपति बनना चाहें तो सबसे पहले हम लोगों को ये देखना पड़ेगा कि हमारे अंदर राष्ट्रपति बनने की योग्यता है कि नहीं है। तो इसलिए सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे योग्यता।
और अगर योग्यता है तब फिर हम लोग पार्टिसिपेट करेंगे इलेक्शंस में, तो उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे इलेक्शंस। और अगर जीत गए तो राष्ट्रपति बन जाएंगे, इसलिए इसके बाद पढ़ेंगे शपथ और फिर पढ़ेंगे कार्यकाल जब ऑफिस ज्वाइन कर लेंगे, और अगर कोई गड़बड़ी करेंगे तो फिर हटाए जाने की प्रक्रिया इंपीचमेंट पढ़ लेंगे। तो एक साइक्लिक वे में आप इसको पढ़ेंगे तो कभी भूलेंगे नहीं। प्रेसिडेंट की बात बावन में आती है। There shall be a president of India, Bharat का एक राष्ट्रपति होगा, बड़ी सिंपल सी बात है। The president of India is the formal head of executive, legislature and judiciary of India and is also the commander in chief of the Indian Armed Forces. बचपन से ही आप सुनते आ रहे हैं कि भारत का राष्ट्रपति भारत का पहला नागरिक होता है, फर्स्ट सिटीजन होता है, तीनों सेनाओं का सुप्रीम कमांडर होता है, बिना प्रेसिडेंट की इच्छा के सेना में पत्ता भी नहीं हिलेगा। साथ ही साथ लोकतंत्र का आधार है राष्ट्रपति, अखंड ज्योति का चिराग है राष्ट्रपति। तो इसी क्रम में प्रेसिडेंट सम्मानित पद हो जाता है। अब जब हमें राष्ट्रपति बनना है तो क्वालिफिकेशंस देखेंगे। जो फर्स्ट क्वालिफिकेशन है president of India की वो है इट ही और she must be the citizen of India, Bharat का नागरिक होना चाहिए। यहां पे एक छोटा सा पॉइंट यह भी आप ध्यान रखिएगा कि क्या कोई ऐसा व्यक्ति भारत का राष्ट्रपति बन सकता है जो विदेशी हो लेकिन उसने भारत की नागरिकता ले ली हो और सिटीजन बन गया हो। तो इसको थोड़ा सा देखिएगा और इस बारे में क्या आपके विचार हैं ये मुझे कमेंट करके बताइएगा। पैंतीस वर्ष की आयु होनी चाहिए, पैंतीस वर्ष की आयु होनी चाहिए इन द सेंस पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। तीसरी योग्यता है eligibility to become the member of Lok Sabha. केवल वही व्यक्ति राष्ट्रपति का चुनाव लड़ सकता है जो लोकसभा का सदस्य बनने की योग्यता रखता हो। ध्यान रहे, योग्यता से तात्पर्य आपको लोकसभा का चुनाव लड़ के नहीं दिखाना है। योग्यता से तात्पर्य है कि लोकसभा का चुनाव लड़ने की योग्यता है कि नहीं है। इलेक्टोरल रोल में नाम है, वोटर लिस्ट में नाम हो, वोटर आईडी बनी हो, आधार कार्ड, पैन कार्ड हो, ये सारी चीजें यहां पर एलिजिबिलिटी के अंतर्गत आती हैं। तीन योग्यता रट लीजिए, भारत का नागरिक हो, पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो और लोकसभा का सदस्य बनने की योग्यता रखता हो। जब ये योग्यता आप रख लेंगे उसके बाद आपको सौ लोगों की आवश्यकता पड़ेगी, जिसमें से पचास होंगे प्रस्तावक, प्रपोजर, जो आपका प्रस्ताव लेकर के इलेक्शन कमीशन के पास जाएंगे, और पचास होंगे अनुमोदक जो उस प्रपोजल को वेरीफाई करेंगे, इसलिए उन्हें वेरीफायर कहा जाएगा। ध्यान रहे, ये पचास प्रस्तावक और अनुमोदक उसी निर्वाचक मंडल के सदस्य होने चाहिए जो राष्ट्रपति को चुनने के लिए वोट डालेगा।
उदाहरण के तौर पर राष्ट्रपति के चुनाव में केवल सांसद और विधायक वोट डालते हैं, इसलिए ये 50 प्रस्तावक और अनुमोदक सांसद या विधायक ही होने चाहिए। साथ ही साथ note, proposer and verifier should not be the same. ऐसा नहीं है कि आप 50 लोगों को चले गए और उन्हीं ने आपका प्रस्ताव दे दिया और उन्होंने ही वेरीफाई कर दिया, ऐसा भी नहीं होगा। ये अलग-अलग होने चाहिए, यानी कि कुल 100 व्यक्ति होने चाहिए। सिक्योरिटी मनी 15,000, जब भी आप कभी चुनाव लड़ेंगे तो कुछ ना कुछ जमानत राशि होगी, तो वो जमानत राशि यहाँ पर 15,000 रुपए होगी। क्वालिफिकेशंस आपने पूरी कर ली, 100 लोगों का इंतजाम आपने कर लिया, तो आप राष्ट्रपति बनने की योग्यता रखने लगे। अगले क्रम में जब इलेक्शंस की बात आएगी तो भारत के राष्ट्रपति का चुनाव एक इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है, अप्रत्यक्ष निर्वाचन होता है। इसे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा कंडक्ट करवाया जाता है और जो वोट हैं वो एक इलेक्टोरल कमेटी के द्वारा डाले जाते हैं। साथ ही साथ elections of president must be conducted within 6 months. अगर कभी भी राष्ट्रपति का कार्यकाल पूरा हो गया है या राष्ट्रपति अपने पद पर नहीं है तो 6 महीने के अंदर अंदर इलेक्शंस हो जाने चाहिए। अब यहाँ पे दो व्यवस्थाएं हैं और इन व्यवस्थाओं में हमेशा ही बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि राष्ट्रपति के चुनाव में वोट कौन डालेगा और इसके इलेक्शंस का प्रोसेस क्या होगा। तो इसके लिए मैं आपको दो लाइनें हमेशा याद करवाता हूं। पहली line, all the elected members of the parliament, संसद के सभी निर्वाचित सदस्य। तो यहां पर यदि आपके सामने संसद है तो लोकसभा के सभी निर्वाचित सदस्य और राज्यसभा के सभी निर्वाचित सदस्य राष्ट्रपति के चुनाव में वोट डालेंगे। एंग्लो इंडियंस अब होते ही नहीं है, इसलिए इनको हटा दीजिए और राज्यसभा के 12 नॉमिनेटेड मेंबर्स भी हटा दीजिए। स्टेट के लेवल पे दूसरी लाइन आपको याद रखनी होती है, all the elected members of the state legislature assembly, यानी कि राज्य विधानसभाओं के सभी निर्वाचित सदस्य। तो इसमें भी अगर किसी राज्य में विधान परिषद है तो वो लोग वोट नहीं डालेंगे, विधानसभाओं के सभी सदस्य इसमें वोट डालेंगे। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी कि राष्ट्रपति के चुनाव में वोट कौन डालेगा। अब यहाँ पे नोट, फिर से एक इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखनी है कि president selection does not depend on the VS, यानी कि state legislature council. If state legislature council dissolve then there will be no impact in the elections of the president. अगर किसी राज्य की विधान परिषद भंग भी है, किसी राज्य की विधानसभा भंग भी है, तो राष्ट्रपति चुनावों पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। इलेक्शंस अपने समय पर ही होंगे। इलेक्शंस के बाद अगला नंबर आता है वोट्स का।
तो चूंकि सांसद और विधायक राष्ट्रपति के चुनाव में वोट डालते हैं, इसलिए इनके वोटों की वैल्यू होती है। आप इसे इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि भारत का राष्ट्रपति हमारे देश का मुखिया है और इस मुखिया के चुनाव को आम आदमी को वोट डालना चाहिए। लेकिन अगर आम आदमी राष्ट्रपति को वोट डालने लगा तो ये इलेक्शंस बड़े कॉम्प्लिकेटेड हो जाएंगे और डेढ़ अरब की आबादी वाले देश में कैसे आप वोटिंग करवा पाएंगे, बहुत मुश्किल काम हो जाएगा। तो इसलिए इनडायरेक्ट इलेक्शंस का मेथड अपनाया गया जिसमें हमने जिन्हें चुना वो राष्ट्रपति को चुनेंगे, हमने विधायकों को चुना विधायक राष्ट्रपति को चुनेंगे, हमने सांसदों को चुना सांसद राष्ट्रपति को चुनेंगे। शायद यही रीजन है कि जिस व्यक्ति को जनता ने नहीं चुना वो राष्ट्रपति के चुनाव में वोट नहीं डाल सकता। हमने एंग्लो इंडियंस को नहीं चुना था इसलिए वो वोट नहीं डालते थे। हमने राज्यसभा के बारह नामांकित सदस्यों को नहीं चुना था इसलिए वो भी वोट नहीं डाल सकते थे। तो एक सांसद या विधायक अपने पीछे की जितनी आबादी का प्रतिनिधित्व कर रहा होगा उसके वोटों की कीमत वही होगी। इसलिए प्रत्येक सांसद और विधायक के वोट की कुछ ना कुछ वैल्यू होती है और वो वैल्यू निकालने का फॉर्मूला आपके सामने लिखा हुआ है। यदि किसी एमएलए की वोट की वैल्यू निकालनी हो तो उस राज्य की आबादी में विधानसभा की सभी सीटों को भाग दे दिया जाएगा। Population of the state is divided by the seats of the Vidhan Sabha और इनटू वन थाउजेंड। तो यहां से एक विधायक के वोट की वैल्यू निकल जाएगी। और जब एक सांसद के वोट की वैल्यू निकालनी होगी तो फॉर्मूला बनेगा total vote value of the MLAs. MLAs की वोट की जितनी भी वैल्यू निकली है उस वैल्यू को रख करके और सांसदों की संख्या से इसको डिवाइड कर दिया जाएगा, तो एक सांसद के वोट की वैल्यू निकल आएगी। मिनिमम वोट की बात जब आएगी यहां पे तो उसका formula total vote upon candidate plus one, ये फॉर्मूला बन जाएगा। उदाहरण के तौर पर suppose there are 100 total votes and four candidates, चार कैंडिडेट्स हैं जो राष्ट्रपति के चुनाव में खड़े हुए हैं और कुल पड़े हैं वोट 100, तो मिनिमम वोट कैसे निकलेंगे? 100 अपॉन 4 प्लस 1। फॉर्मूले को जब सॉल्व करेंगे तो 21 मिनिमम वोट आ जाएंगे। ये मिनिमम वोट का क्राइटेरिया क्या है, इसको आप थोड़ा आसान भाषा में समझिए। जैसा कि हम लोग छोटे मोटे इलेक्शंस में देखते हैं, आप लोग वोट भी डालते हैं। अभी नगर निगम नगरीय निकाय के चुनाव होने जा रहे हैं, आप उसमें भी वोट डालेंगे। विधानसभा और लोकसभा के चुनावों में भी आपने वोट डाला होगा। तो उसमें किसी भी प्रत्याशी की जो जीत का फॉर्मूला होता है वो होता है मैक्सिमम वोट। जिस भी कैंडिडेट को जितने वोट मिलेंगे मैक्सिमम वो विजेता होगा। उदाहरण।
जब इलेक्शंस का रिजल्ट आता है तो जिस व्यक्ति को सर्वाधिक मत मिले वो जीत गया। लेकिन भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में ऐसा नहीं है। सर्वाधिक मत पाने वाले व्यक्ति को विजेता नहीं माना जाएगा, बल्कि उस व्यक्ति को विजेता माना जाएगा जो कुल पड़े वैध मतों का कम से कम 50% वोट पाया हो। क्योंकि हम प्रेसिडेंट की पोस्ट पर किसी ऐसे व्यक्ति को नहीं बिठा सकते जिसके पास कम से कम मिनिमम 50% वोट भी ना हो। आप यहाँ पे अगर हिस्ट्री उठा के देखें तो दो नाम भी आपको ऐसे मिल जाएंगे। उदाहरण के तौर पर नीलम संजीव रेड्डी, इतिहास में जिनको सबसे ज़्यादा वोट मिले, और फखरुद्दीन अली अहमद, ये वीवी गिरी, माफ़ कीजिएगा वीवी गिरी, जिन्हें सबसे कम वोट मिले। तो ये दो नाम भी आप याद रखेंगे। इलेक्शंस का प्रोसीजर क्या होगा? राष्ट्रपति के चुनावों को सिंगल वोट ट्रांसफरेबल मेथड कहा जाता है। जब आप जाएंगे वोट डालने के लिए तो वहां पे आपको एक पर्चा मिलेगा और उस पर्चे पे आपके प्रत्याशियों के नाम होंगे। आप जिस भी प्रत्याशी को पसंद करते हैं उसके नाम के आगे आप प्रेफरेंस डाल देंगे, उसके नाम के आगे 1 या 2 जो भी प्रेफरेंस है वो आप लिख देंगे। इसीलिए सिंगल वोट ट्रांसफरेबल मेथड का मतलब है कि candidate who is disqualified from the first round then their vote shall be transferred to the other candidates. ये सिंपल सा फॉर्मूला है, ये काम होता है इलेक्शन कमीशन का। अब कल्पना करिए कि इलेक्शंस हो गए और आप राष्ट्रपति बन गए, तो राष्ट्रपति बनने के बाद होगा आपका शपथ ग्रहण समारोह, ओथ एंड एफर्मेशन। शपथ ग्रहण समारोह में दो बग्घियों पर सज धज के दो राष्ट्रपति प्रवेश करते हैं संसद भवन के सेंट्रल हॉल में, जहां पर संविधान लिखा गया था। एक सीटिंग प्रेसिडेंट, क्योंकि आप जानते हैं कि राष्ट्रपति का पद कभी खाली नहीं रह सकता, और दूसरा इलेक्टेड प्रेसिडेंट। तो इलेक्टेड प्रेसिडेंट आएगा और उसे शपथ लेनी होगी और सिटिंग प्रेसिडेंट वहीं पर अपनी सीट चेंज करेगा। राष्ट्रपति को शपथ दिलवाने का काम भारत के मुख्य न्यायाधीश का है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का है। In the case of emergency, अगर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया अपने पद पर ना हो तो सुप्रीम कोर्ट में 34 और जज हैं, उनमें जो सबसे सीनियर मोस्ट होगा वो शपथ दिलवाएगा। शपथ ग्रहण समारोह होगा, इलेक्टेड प्रेसिडेंट को शपथ दिलवा दी जाएगी। इसके बाद वो गजट के ऊपर साइन करेंगे और अपना पदभार ग्रहण करेंगे। सिटिंग प्रेसिडेंट अपनी सीट बदलेंगे इलेक्टेड प्रेसिडेंट के साथ और तीनों सेनाओं के सर्वोच्च कमांडर के स्टिक उनको प्रदान करेंगे और स्टिक प्रदान करते ही सिटिंग प्रेसिडेंट एक्स प्रेसिडेंट हो जाएंगे और इलेक्टेड प्रेसिडेंट सिटिंग प्रेसिडेंट हो जाएंगे। इस प्रकार से शपथ ग्रहण की यह प्रक्रिया पूरी हो जाएगी।
शपथ ग्रहण के बाद बारी आएगी टर्म ऑफ ऑफिस, कार्यकाल की, कि आप इस पद पर कितने दिनों तक रहेंगे। The term of office of the president is five years from the date of the oath and affirmation. जिस दिन भारत के राष्ट्रपति ने शपथ ली उससे ठीक पांच साल तक राष्ट्रपति का कार्यकाल होगा। तीन विशेष परिस्थितियों में यह कार्यकाल जल्दी भी समाप्त हो सकता है। पहली परिस्थिति कि यदि प्रेसिडेंट रिजाइन कर दे, दूसरी कंडीशन यदि प्रेसिडेंट की डेथ हो जाए, और तीसरी कंडीशन यदि उन्हें इंपीचमेंट, महाभियोग लगाकर उनके पद से हटा दिया जाए, तभी यह दफ्तर खाली होगा, अन्यथा नहीं। टर्म ऑफ ऑफिस के बाद अगला और आखिरी पॉइंट आता है इंपीचमेंट ऑफ द प्रेसिडेंट। किसी भी व्यक्ति को देश के सर्वोच्च पद पर बिठाना हम भारतवासियों की आस्था और विश्वास का प्रतीक है, लेकिन सर्वोच्च पद पर बैठा व्यक्ति यदि संविधान का उल्लंघन कर दे तो वो एकमात्र ऐसी स्थिति होगी जब उसे उसके पद से हटा दिया जाएगा। इसीलिए भारत के राष्ट्रपति को उनके पद से हटाने की प्रक्रिया को महाभियोग कहा जाता है, अंग्रेजी में इंपीचमेंट। एक ही कंडीशन है, संविधान का उल्लंघन, लेकिन फिर भी संविधान का उल्लंघन को एक्सप्लेन हम लोग तीन पॉइंट्स में कर सकते हैं। पहला पॉइंट कि if president overlap the constitution of India, संविधान के विपरीत जाके कोई निर्णय ले लिया हो तो। President disagree the thoughts of legislature, यदि संसद के द्वारा बनाए गए किसी कानून को लेकर राष्ट्रपति विभिन्न या अलग प्रकार का मत रखते हों तो, या president is controlled by the other country, किसी दूसरे देश के साथ मिल करके हमारे देश के लिए साजिश की हो या दूसरे देश का साथ दे दिया हो। अनेक कंडीशंस हैं, क्योंकि संविधान के उल्लंघन को एक्सप्लेन नहीं किया गया है constitution में, इसलिए अगर कभी ऐसी स्थिति आती है तो मामला सुप्रीम कोर्ट जाएगा, वही ये तय करेगा इंपीचमेंट लगानी है कि नहीं। हालांकि ईश्वर की कृपा से ऐसी स्थिति हमारे देश में कभी आई नहीं है और आशा करता हूं कि कभी आएगी भी नहीं। इंपीचमेंट जब लगेगी तो उसका प्रोसेस ये होगा कि participation of members in the impeachment of the president, all the members of the parliament. इसमें राज्य विधानसभा या विधान परिषद का कोई रोल नहीं होगा। राष्ट्रपति को चुनने में इनका रोल होता है, लेकिन हटाने में कोई रोल नहीं होता है। हटाने में रोल केवल संसद का होगा, यानी कि लोकसभा राज्यसभा का होगा, और हटाने में एंग्लो इंडियंस भी पार्टिसिपेट करेंगे और नॉमिनेटेड मेंबर्स भी पार्टिसिपेट करेंगे। लेकिन अब एंग्लो इंडियंस होते नहीं हैं, तो बारह नॉमिनेटेड मेंबर्स राज्यसभा के पार्टिसिपेट करेंगे। इंपीचमेंट की प्रक्रिया जब प्रारंभ होगी तो राष्ट्रपति को चौदह दिनों पहले ही सूचना दे दी जाएगी और इन चौदह दिनों में भारत का राष्ट्रपति अपना मत, अपना पक्ष संसद के समक्ष रख सकता है। लोकसभा के 25 प्रतिशत सदस्यों की सहमति के साथ प्रस्ताव लाया जाएगा।
संसद के किसी भी सदन में यह प्रक्रिया चलाई जा सकती है और चूंकि भारत के राष्ट्रपति के ऊपर कभी भी इंपीचमेंट लगा नहीं है, इसलिए हमारे पास ऐसा कोई एक्सपीरियंस भी नहीं है। लेकिन फिर भी ऐसा माना जा रहा है कि अगर कभी ऐसा होता है तो प्रोसेस लोकसभा में शुरू किया जाना चाहिए, क्योंकि वो इलेक्टेड हाउस है। एक कमेटी बनाई जाएगी जो राष्ट्रपति के ऊपर लगाए गए आरोपों की जांच करेगी। अगर कमेटी ने प्रेसिडेंट को क्लीन चिट दे दी तो प्रस्ताव वहीं पर गिर जाएगा, लेकिन अगर कमेटी ने भी वेरीफाई कर दिया तो यह प्रपोजल दूसरे हाउस में जाएगा, यानी कि राज्यसभा में जाएगा। वहां पे भी कमेटी इस बात पर विचार करेगी, लोगों की सहमति लेगी और अगर यदि सब सहमत हैं तो टू बाई थर्ड बहुमत से ये प्रस्ताव पर वोटिंग करवाई जाएगी। यानी कि करीब करीब छाछठ प्रतिशत लोगों ने अगर संसद में वोट डाल दिया तो ठीक उसी दिन से राष्ट्रपति को उसके पद से हटा हुआ मान लिया जाएगा। मैं फिर कह दूं कि यह प्रक्रिया हमारे देश में कभी भी नहीं अपनाई गई है। इसके बाद राष्ट्रपति की कुछ अलग और विशेष शक्तियों की चर्चा भी हम लोग कर लेते हैं। पहली इसकी शक्ति है the executive power of the union shall be vested in the president and shall be exercised by him either directly or through officer subordinate to him in accordance with the constitution. क्योंकि राष्ट्रपति विधायिका का प्रमुख है, इसलिए विधायिका के सभी कार्य उसके नाम के द्वारा ही किए जाएंगे। राष्ट्रपति चाहे तो प्रत्यक्ष अपने नाम का इस्तेमाल कर सकता है और ना चाहे तो किसी अफसर के माध्यम से भी करवा सकता है। Without prejudice to the generally of the foregoing provisions, the supreme command of the defense forces of the union shall be vested in the president and the exercise therefore shall be regulated by law. बिना किसी लाग लपेट के जो भी व्यक्ति भारत का राष्ट्रपति होगा उसे ही तीनों सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर भी मान लिया जाएगा और सेनाओं के ऊपर भी जो दायित्व है उनका निर्वहन भारत का राष्ट्रपति ही करेगा। Nothing in this article shall be deemed to the transfer to the president any functions conferred by an existing law on the governor of any state or other authority, or prevent parliament by conferring by law functions authorities other than the president. किसी भी राज्य के राज्यपाल के संबंध में निर्णय लेने की शक्ति राष्ट्रपति को ही होगी। All the governors of the state shall be appointed by the president. और इसी तरीके से केंद्र सरकार की भी किसी अथॉरिटी को चलाने की जिम्मेदारी भी राष्ट्रपति की ही होगी, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट। राष्ट्रपति की कार्यपालिका संबंधी इन शक्तियों के बाद एलिजिबिलिटी की बात आती है कि क्या किसी भी व्यक्ति को री इलेक्ट किया जा सकता है।
तो आर्टिकल नंबर 57 इस बात पर प्रकाश डालता है कि अ पर्सन हु होल्ड्स और who has held office as president shall subject to the other provision of this constitution be eligible for re-election to that office. जी हाँ, कोई भी व्यक्ति जो भारत का राष्ट्रपति रह चुका हो वो दोबारा इस पर पद पर निर्वाचित होने के योग्य है, निर्वाचित हो सकता है। अमेरिका में ऐसा नहीं होता। अमेरिका में एक व्यक्ति दो बार से अधिक राष्ट्रपति नहीं बन सकता, लेकिन भारत में ऐसी कोई बाउंडेशन नहीं है। हालांकि इतिहास उठा के देखें तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद एकमात्र राष्ट्रपति भारत के ऐसे हुए हैं जो दो बार इलेक्ट हुए थे और तिबारा का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं बना आज तक। कंडीशंस की बात कर लेते हैं अंत में कि कोई व्यक्ति अगर मेंटली डिस्टर्ब हो, बैंकरप्ट हो यानी कि दिवालिया हो, या सरकारी नौकरी करता हो, या संसद का सदस्य हो, या किसी भी राज्य विधानसभा का सदस्य हो, तो भारत का राष्ट्रपति नहीं बन सकता। और इसमें भी मेंटली डिस्टर्ब तो बिल्कुल नहीं बन सकता। सरकारी नौकरी करता हो तो छोड़ दे, फिर राष्ट्रपति का चुनाव लड़े। संसद का सदस्य हो तो रिजाइन कर दे, फिर चुनाव लड़े। और अगर विधानसभा का सदस्य हो तो भी रिजाइन कर दे, फिर लड़े। मुझे अच्छी तरीके से याद है कि वर्ष 2012 में जब डॉक्टर प्रणब मुखर्जी भारत के राष्ट्रपति बने तो वो भारत के वित्त मंत्री थे। उन्होंने पहले रिजाइन किया, रिजाइन करने के बाद वो चुनाव लड़े थे। और ऐसे अनेक उदाहरण आपको इतिहास में मिल जाएंगे। वैकेंट पोस्ट की जब हम लोग बात करते हैं कि राष्ट्रपति का पद खाली किन स्थितियों में होगा, तो यदि प्रेसिडेंट का कार्यकाल समाप्त हो गया हो, उन्होंने रिजाइन कर दिया हो, महाभियोग के द्वारा हटा दिया गया हो, या चुनाव इलीगल हो गया हो, या प्रेसिडेंट की मृत्यु हो गई हो। ये जो पांच कंडीशंस हैं राष्ट्रपति का पद खाली होने की, उनमें अगर कार्यकाल खत्म हो गया है तब तो कोई बात नहीं, जब तक नया राष्ट्रपति नहीं आ जाएगा तब तक वर्तमान राष्ट्रपति अपने पद पर बना रहेगा, ये नियम है। लेकिन बाकी की जो चार कंडीशंस हैं, अगर उन कंडीशंस में ये पद खाली होता है तो वाइस प्रेसिडेंट उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति मान लिया जाएगा। लेकिन ध्यान रहे, अगर एक्टिंग प्रेसिडेंट पद पर है तो vacant post of the president shall not be extended more than six month. नए राष्ट्रपति को लाने के चुनाव छह माह के अंदर अंदर हो जाने चाहिए। कभी ऐसी स्थिति भी आ सकती है कि भारत का राष्ट्रपति अपने पद पर ना हो तो उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति मान लिया जाएगा। लेकिन एक स्पेशल कंडीशन है कि यदि उपराष्ट्रपति भी अपने पद पर ना हो तब क्या होगा, तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को राष्ट्रपति मान लिया जाएगा। यह स्थिति भी हमारे देश में एक बार आ चुकी है। कमेंट करके बताइए कब आई थी।
और अंत में <clears throat> ये कुछ नाम जिनको प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाता है, इनको सीधे आप याद रखेंगे। तो भारत के प्रधानमंत्री और सभी कैबिनेट मंत्रियों को राष्ट्रपति अपॉइंट करता है। भारत के अटॉर्नी जनरल को भी राष्ट्रपति अपॉइंट करता है। कैग यानी कि कंप्ट्रोलर और अटॉर्नी ऑडिटर जनरल को भी अपॉइंट करता है। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस को भी राष्ट्रपति अपॉइंट करता है। भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी अपॉइंट करता है। वित्त आयोग के अध्यक्ष को भी नियुक्त करता है। upsc और जुडिशियल सर्विसेज के मेंबर्स को भी अपॉइंट करता है। Special officers of the S C S T को भी अपॉइंट करता है। आधिकारिक भाषा से संबंधित अधिकारी को भी अपॉइंट करता है। सभी राज्यों के गवर्नर्स को अपॉइंट करता है और भाषाई अल्पसंख्यकों के संबंध में जिन अधिकारियों की नियुक्ति होनी है उन्हें भी भारत का राष्ट्रपति ही अपॉइंट करता है। ये लिस्ट आपको याद होनी चाहिए क्योंकि इस प्रत्येक लाइन से एक प्रश्न आपके लिए बन सकता है। और अंत में भारत के सभी राष्ट्रपतियों की सूची, जिसका कार्यकाल से कब तक था, इनका कार्यकाल की तिथियां तो याद करना बहुत ज्यादा आवश्यक नहीं है, लेकिन फिर भी एक मोटा आइडिया आपको होना चाहिए। यहाँ पे चौदहवें राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का कार्यकाल समाप्त हो चुका है और इस समय पंद्रहवीं राष्ट्रपति महामहिम द्रौपदी मुर्मू जी अपने पद को धारण करके लोकतंत्र की शोभा बना रही हैं। इस प्रकार से प्रेसिडेंट का ये जो लेक्चर है समाप्त होता है। इस लेक्चर की ये जो फाइल है, पीडीएफ फाइल, ये आपको मेरे टेलीग्राम चैनल GS by KP पर अवेलेबल रहेगी। वहां से जाकर के आप इसको फ्री डाउनलोड कर सकते हैं। ये लेक्चर कैसा लगा आप लिखना ना भूलें। साथ ही साथ इन वीडियोस को और बेहतर कैसे बनाया जा सकता है, इससे संबंधित अगर कोई सुझाव है तो उसके लिए भी आपका स्वागत है। तो आज की चर्चा को यहीं पे विराम देंगे। जल्द ही अगले वीडियो लेक्चर में हम लोग फिर से मिलते हैं। Till then take care, bye bye.